पिछले भाग में हमने विस्तार से Covid-19 के मानसिक प्रभावों पर चर्चा की थी। इसमें कोई दो राय नहीं है कि बच्चों को इस पैंडेमिक में मानसिक तनाव से गुजरना पड़ा है, पर यह समय टीचर्स के लिए भी उतना ही कठिन रहा है, क्योंकि उन्हें क्लासरूम्स के बजाय टेक्नोलॉजी पर निर्भर होना पड़ा है, जो उनके लिए बहुत ही बड़ा बदलाव रहा है। अब सोचिए, भारत जैसे डेवलपिंग देश में जहां पहले ही शिक्षा और आधुनिकता का मेल कभी हुआ ही नहीं है, एक बहुत बड़ी चुनौती है। वहां सिलेबस, एग्जामिनेशन, शेड्यूल, खुद की सैलरी, खुद का और अपने परिवार का स्वास्थ्य, ये सब एक नाजुक डोर से लटक रहा है। ऐसे हालात में टीचर्स के लिए मुश्किल हो चुका है कि वो अपने विद्यार्थियों के लिए एक आशा की किरण बने, जिसकी उनसे पहले ही अपेक्षा की जाती है। हालांकि बच्चों पे होने वाले मानसिक प्रभावों पर कई चर्चाएं की जाती हैं, वहाँ टीचर्स की चुनौतियों को ना चाहते हुए भी नज़रअंदाज किया जाता है। इस विषय पर और रोशनी डालने के लिए हमारे साथ मौजूद है आज नरिता सबरवाल जी, जो भारत सरकार द्वारा प्राप्त RCI licensed clinical psychologist है, जो मुंबई और दिल्ली में अपनी प्रैक्टिस करती हैं और भारत के कई सर्वश्रेष्ठ online health care service providers के साइकोलॉजिस्ट पैनल्स में हैं।
Thank you आकाश, आपने बहुत सही बोला। टीचर्स के ऊपर वैसे ही बहुत प्रेशर होता है, बच्चों की ज़िंदगियों को बनाना, अपनी खुद की ज़िंदगियों को संवारना, और उसके बाद बच्चे कुछ पढ़ लिख कर कुछ बन जाए, उन पे उतना उनका कितना बड़ा हाथ है, वो किस तरीके से अपने आप को स्कूल में कंडक्ट करते हैं, कैसे वो बच्चों की ज़िंदगियों में इन्फ्लुएंस लाते हैं, ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं।
जी। हम्म,
और जब ये सब शिफ्ट हुआ है कि टीचर्स घर से पढ़ा रही हैं, पहले तो टेक्नोलॉजी को समझना, उसके बाद उतनी ही कोशिश से बच्चों को पढ़ाना मुश्किल हुआ है टीचर्स के लिए, उनके लिए भी आसान नहीं था।
हम्म, बिल्कुल
तो आपने बहुत सही बोला, रिस्पॉन्सिबिलिटी तो बहुत बढ़ गई है, और रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ साथ MentalHealth पे जो प्रेशर बढ़ता है वो भी बहुत है।
बिल्कुल बिल्कुल। आप टीचर्स को उनके मानसिक स्वास्थ्य में सुधार लाने के लिए क्या सलाह देंगे?
किसी भी इंसान को अपने मानसिक स्वास्थ्य के लिए सबसे पहले, या किसी और के मानसिक स्वास्थ्य के लिए सबसे पहले इम्पोर्टेंट है खुद का ध्यान रखना।
हम्म।
बहुत इम्पोर्टेंट है कि इससे पहले कि वो बच्चों को देख पाए या किसी और को देख पाए, और इतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो ऑलरेडी उन पे है, इससे सबसे पहले वो अपने आप को देखें।
हम्म,
अपने आप को देखने के बहुत सारे तरीके हैं, जिससे मैंने पहले भाग में भी बोला था, जो हमारी बॉडी का, हमारे माइंड का पावर हाउस होता है, उसको संभाल के रखना बहुत ज़रूरी है।
जी।
तो एडिक्वेट स्लीप, पौष्टिक खाना, एक्सरसाइज, अपने आप को काम रखना, एंजाइटी से दूर रखना, अपने आप को, अपने मेंटल स्टेट को नॉर्मल रखना, ये सारी चीज़ें करके एक लगता है, सुनने में लगता है कि छोटा काम है, बट ये सारी चीज़ें इतनी आगे लेके जाती है हमको इतना बेहतर फील कराती हैं कि सबसे पहले सेल्फ केयर से शुरू करें तो बहुत बेहतर होएगा।
बिल्कुल। लेकिन ये सवाल मुझे हमेशा सताता है, मतलब मेरे साथ बहुत बार होता है, जैसे किसी को एहसास ही ना हो कि ऐसी कौन सी एक्टिविटी है जो उसे आराम देने में मदद करती हो, तो उसे क्या करना चाहिए, उसके लिए क्या एडवाइस होगी आपकी?
ये वाली आवाज़ हमेशा अंदर से आती है, हमें पता होता है हमें क्या चीज़ें पसंद है क्या नहीं पसंद है।
जी। जी।
अगर आज आप मुझे बोले कि नहीं आप बाहर जाके बॉक्सिंग करें आपको अच्छा लगेगा क्योंकि आपको बॉक्सिंग पसंद है, मुझे नहीं पसंद है, तो वो चीज़ मुझे आराम नहीं देगी।
बिल्कुल।
पर इसी तरीके से मुझे डांसिंग पसंद है, अगर मैं कोई ऐसी चीज़ करूँ जो मुझे पसंद है वो हमेशा मुझे आराम देगी। सो कई लोगों को गाना पसंद है, कई लोगों को एक्सरसाइज पसंद है, कई लोगों को ड्रम्स बजाना पसंद है, कई लोगों को क्रिकेट खेलना पसंद है। अपनी खुद की हॉबी जो अगर कोई परस्यू करे, उसके लिए थोड़ा सा भी समय अपने दिन में निकाले तो वो चीज़ एक इंसान के लिए कितनी फायदेमंद हो सकती है वो उसको तभी पता चलेगा जब वो चीज़ वो करेंगे, और इससे काफ़ी आराम मिलता है अपने आप को।
सही कहा। जी हाँ, जी हाँ, ये तो मैंने भी महसूस किया है। और उन टीचर्स के लिए आपका क्या एडवाइस रहेगा जो इन सारे परिवर्तन से, इन सारे चैलेंजेस से थोड़े ओवरवेल्म्ड से फील कर रहे हैं, उस फीलिंग को वो कैसे डील कर सकते हैं?
हाँ जी। इस चीज़ में भी बहुत इम्पोर्टेंट है कि सेल्फ कंपैशन, जैसे मैंने पहले कहा, अपने आप को एक पर्टिकुलर लेवल पे देखना ज़रूरी है। आप ऑलरेडी कितना कुछ कर रहे हो, वैसे भी पैंडेमिक कोई आसान टाइम नहीं है, कोई नॉर्मल टाइम नहीं था ये, और ये 1.5 साल जो सबने अपने घरों में गुजारा है, प्रेशर के साथ गुजारा है, वैसे ही खुद के लिए डर था, दूसरों के लिए डर है। आप जितना कर रहे हो आपको मालूम होना चाहिए आज के डेट पे इनफ है, आप बहुत कर रहे हो, अपने आप को वो क्रेडिट दीजिए, अपने आप के लिए समझिए कि जो आप कर रहे हो वो बिल्कुल सही कर रहे हो, बहुत हद तक कर रहे हो और वो काफ़ी है। इस चीज़ को रियलाइज करिए और इस चीज़ के बाद आगे बढ़िए तो आपको उतना ओवरवेलमिंग नहीं लगेगा, क्योंकि आप अकेले नहीं हैं, हर कोई इसी उलझन से सुलझने की कोशिश में लगा हुआ है।
जी, सही बात है। और आप टीचर्स को और क्या सलाह देना चाहेंगी, क्या करने की सलाह देना चाहेंगी?
अपने लिए जो आपकी एक्सपेक्टेशन है, जहाँ तक आप पहुँचना चाहते हो, जहाँ तक आपने सोचा था कि मैं ये भी करूँगी वो भी, वो एक अलग दौर था जब आप क्लासरूम में प्रेजेंट थे। अब आप घर पे प्रेजेंट हो तो वो सेम एक्सपेक्टेशन आज से रखना अपने आप से वो गलत है। एक्सपेक्टेशन को थोड़ा चेंज करिए, थोड़ा मॉडिफाई करिए, अपने MentalHealth पे ज़्यादा फोकस करिए, उतना ही करिए जितना आपसे हो पा रहा है।
ज़रूरी नहीं है कि आज ये सोचा था तो आज पूरा कंप्लीट करके ही जाना है। रोज़ के लिए अपने ज़िंदगी में जो रूटीन बनाना है, अपनी ज़िंदगी में जो एक गोल सेट करना है, वो ज़रूरी है कि 2 दिन का गोल सेट हो। क्या होता है जब हम हफ्ते भर या महीने भर का गोल सेट करते हैं तो कहीं ना कहीं कुछ कुछ दिन में हमारा गोल छूटता जाता है। जब हम महीने के एंड में पहुंचते हैं तो हमें रियलाइज होता है हमारा काफ़ी काम छूट गया है। यहीं पे अगर हम 2 दिन का गोल लेके चले और उसमें कुछ कुछ छूट भी जाए तो हमारे पास तीसरा दिन है कंप्लीट करने के लिए, और जब हम पीछे मुड़ के देखते हैं तो हमारा काफ़ी काम हो चुका होता है। यही हमें मोटिवेशन देता है आगे बढ़ने की। तो छोटे छोटे गोल्स, रियलिस्टिक गोल्स बनाइए और उसी पे टिके रहिए तो बहुत आसानी से आप आगे बढ़ पाएंगे।
सही कहा आपने। लेकिन कभी कभी क्या होता है कि मेरे साथ ऐसा बहुत बार होता है कि मेरी खुद से मैं निराश हो जाता हूँ, या फिर मेरी एक्सपेक्टेशंस होती हैं कि मैं किसी और को निराश ना कर सकूं, और इस वजह से मैं काफ़ी ओवरवेल्म्ड फील करता हूँ।
जी। जी। जी,
ऐसा I am sure ऐसा टीचर्स के साथ भी बहुत होता होगा।
एब्सोल्युटली।
तो ऐसे समय में उस डर का कैसे सामना करना चाहिए उन्हें?
ये एक डर एक ऐसी चीज़ है जो आप जिस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं वो एंग्जाइटी है। वो एक ऐसी चीज़ है जो हम हर किसी के अंदर होती है, इसको हम गुड एंग्जाइटी बोलते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
पर जब ये थोड़ी सी बढ़ जाती है कि आप पे हावी होने लगती है, फिर हम इसको बैड एंग्जाइटी बोलते हैं।
बिल्कुल।
बैड एंग्जाइटी से हम कैसे लड़ सकते हैं, वो है कि हम एक चीज़ जिसको बोलते हैं ग्राउंडिंग टेक्निक।
हम्म।
इसमें हम अपने पांचों सेंसेस का यूज करते हैं। सो हमारी आंखें, कान, नाक, टेस्ट और टच, इन चीज़ों को जब हम एक्टिवेट करते हैं तो हमारी बॉडी को ऑटोमेटिकली आराम मिलता है।
हम्म। ओके।
जो हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे हार्मोन्स होते हैं एंग्जाइटी के जो बड़े हुए हैं, ये इमिडिएटली उससे बैठ जाते हैं। तो अपने सेंसेस पे फोकस करिए और अपने आप को काम करने की कोशिश करिए, बिल्कुल आप थोड़ी देर में अपने आप में एक चेंज देखेंगे।
हम्म। <laughs> बिल्कुल कोशिश करेंगे इस बात की।
जी।
लेकिन ऐसी नाजुक स्थिति में कोई अपने आप को पूरे समय, ये आजकल बहुत भागदौड़ लगी है इसमें कि पूरे समय प्रोडक्टिव रहना है, पर इतनी कभी-कभी नाजुक स्थिति होती है कि उसमें कैसे कोई कर सकता है अपने आप को प्रोडक्टिव पूरे टाइम?
इस वाली चीज पे पहली बात तो रुकिए, ठहरिए और सोचिए कि हमने ऑलरेडी कितना कुछ अचीव कर लिया है। सांस लीजिए।
हम्म।
हम कितनी बार हम कहीं जाते हैं, मेडिटेशन करते हैं, योगा करते हैं, कराटे करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस किस चीज़ को दी जाती है? हमारी ब्रीदिंग को।
हम्म।
ब्रीदिंग पे हम जितना एफर्ट डालेंगे उतनी वो हमारी बॉडी को रिलैक्स करती है, उतना हमें समझ में आता है कि ठीक है हम बहुत भाग दौड़ करने की कोशिश कर रहे हैं, थोड़ा रुक के रिलैक्स करना ज़रूरी है। तो 4 काउंट्स नाक से अंदर, 4 काउंट्स का होल्ड और 4 काउंट्स मुंह से बाहर, 3 से 4 बार दिन में 2 से 3 मिनट के लिए काफी आराम मिलता है इस चीज से भी।
ठीक है। जब आप दुनिया में और भारत में Covid-19 पर नियंत्रण पा लिया है, पूरी तरीके से तो नहीं कह सकते पर पा तो लिया है, और स्कूल अब खुलने लग गए हैं, टीचर्स अब 1-1.5 साल बाद वापस क्लासरूम्स में जा रहे हैं, तो ऐसे टाइम पर उनके पास इतना स्ट्रेस होगा, इतना एंग्जाइटी होगा कि कैसे डील करें स्टूडेंट्स के साथ।
जी। जी।
उस समय में उन्हें क्या करना चाहिए?
क्लासरूम में जाने में इतने साल, मतलब 1.5 साल बाद जाने में ऑफ कोर्स अजीब भी लगेगा, एंजाइटी भी होगी, लोगों को आदत भी थी घर से काम करने की। अब पूरा क्या है, हमारी ह्यूमन बॉडी को सबसे ज़्यादा तकलीफ चेंज से होती है। तो जब पैंडेमिक का चेंज हुआ था तो हम घर पे थे, अब चेंज है कि हमें वापस जाना है काम पे, उसकी थोड़ी बहुत एंजाइटी डेफिनेटली रहेगी। जो भी मैंने पहले अपने सेशंस में मेंशन किया है कि बेसिक पावर हाउसेस को चलाते रहना है, इसके साथ साथ ये भी रियलाइज करना है कि एक परफेक्शन होती है, इम्परफेक्शन होती है, कोई बात नहीं। ऐसा नहीं है कि आप अकेले कोई टीचर हो या आप अकेले कोई हो जो वापस काम पे जा रहे हो, सब लोग उसी फीलिंग के साथ काम पे जा रहे हैं, सब लोग फिर से वैसे ही दौर से शुरू करने वाले हैं जैसे आप शुरू करने वाले हो। तो छोटी मोटी गलतियों पे अपने आप को माफ करो, छोटी मोटी चीजों पे जो आपको लग रहा है कि आज ये ठीक नहीं हुआ, नहीं हुआ, उसको घर जाके लिखो, फिर उसके बाद कल उस पर वर्क करने की कोशिश करो।
बिल्कुल
हर चीज एक दिन में परफेक्ट नहीं मिलेगी, धीरे धीरे करके वापस अपने आप को परफेक्ट बनाओ। कुछ दिन की बात है, बॉडी को फिर आदत हो जाएगी और फिर सब बैक टू नॉर्मल हो जाएगा।
बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा। मुझे लगता है कि कभी-कभी भाग दौड़ भरी जिंदगी में ना इतना परफॉर्मेंस प्रेशर हो जाता है कि आप हद पार कर देते हो परफेक्ट बनने के लिए।
जी जी,
But I think it's absolutely okay to be not perfect.
absolutely, it is absolutely okay to be not perfect. जो चीज़ें हम कर पा रहे हैं, जो चीज़ें हमसे हो पा रही है, उस पर ग्रेटफुल रहना ज़रूरी है। उन चीज़ों पे बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम लोग जो चीज़ें नहीं कर पा रहे हैं उस पर फोकस ना करके जो चीज़ें हम कर पा रहे हैं उस पर फोकस अगर करेंगे तो हम काफ़ी ज़्यादा खुश रहेंगे, क्योंकि इस हिसाब से हमारे पास एक रिजर्वायर होगा उन चीज़ों का जो हम कर पाए हैं, वो चीज़ों का नहीं जो हम नहीं कर पाए, क्योंकि उससे सिर्फ निराशा होती है।
बिल्कुल, पर अगर कोई ऐसे पहले से ही अपने काम में और अपनी नाकामियों से निराश है, वो काम को लेकर जूझ रहा है, तो आप ऐसे इंसान को क्या सलाह देना चाहेंगे?
आप ऐसी तकलीफ में हैं, वो अगेन हर कोई है, ये हर किसी के लिए मुश्किल रहा है, कोई बात नहीं। जैसे मैंने पहले बोला, अपने पॉजिटिव्स पे फोकस करिए, अपने नेगेटिव्स पे ना फोकस करके। क्या क्या चीज़ हम कर पाए हैं उस पे फोकस करिए, ना कि जो जो चीज़ें हम नहीं कर पाए हैं। जो जो चीज़ें हम लोग मैनेज कर पा रहे हैं इतने कम समय में वापस जाके कितना कुछ हमसे हो पा रहा है, यही अपने आप में बहुत बड़ी बात है। इस पे गौर करके अपने लिए खुश होना, यही सबसे इम्पोर्टेंट है।
जी बिल्कुल सही कहा आपने। वैसे Covid की वजह से जो इतने बदलाव आए हैं, उनमें कई लोग जो है वो दूसरों लोगों को देखते हैं, दूसरों को देखते हैं और देखते हैं कि कैसे वो लोग इन सिचुएशंस को बेटर हैंडल कर पाते हैं और उस वजह से निराश हो जाते हैं।
जी जी
तो I am sure ये टीचर्स के साथ भी होता होगा कि गवर्नमेंट टीचर्स के साथ स्पेशली जो प्राइवेट टीचर्स को देखते हैं, प्राइवेट स्कूल के टीचर्स को, और उनको लगता है कि यार इनके लिए ये मैनेज कर पा रहे हैं, ये आसान है इनके लिए।
बिल्कुल। आसान है।
या फिर जो ओल्ड टीचर्स हैं वो यंगर टीचर्स को देख के थोड़े ये हो जाते हैं, सहम जाते हैं कि यार इनके लिए चीज़ें थोड़ी आसान हैं। तो ऐसे में फिर उनके लिए आप क्या सजेस्ट करेंगी?
ये जो कॉन्सेप्ट है कि दूसरे लोगों को देख के सोचना कि उनकी ज़िंदगी हमसे बेटर है, ये थोड़ा कॉन्सेप्ट ही अपने आप में गलत है। अगर सोचे जाए तो मैं आपको आज दूर से देख रही हूँ और मुझे लग रहा है कि आपकी ज़िंदगी में सब ठीक है, पर आपकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है वो सिर्फ आपको मालूम है।
हम्म। बिल्कुल।
जो ओल्ड टीचर्स हैं उनके लिए मुश्किल है सिर्फ शायद सुबह उठना, तैयार होना, घर से बाहर निकल के आना, पर जो यंग टीचर्स हैं उनके लिए मुश्किल है अपने बच्चों को संभालना, घर को संभालना, लाइफ को संभालना और फिर स्कूल आना। तो हर किसी की ज़िंदगियों में अपनी अपनी कोई ना कोई चीज़ चल रही है। कोई किसी चीज़ को किसी तरीके से हैंडल करता है, कोई किसी तरीके से। अगर आज एक सिचुएशन दी जाए आपके और मेरे बीच में, आप उसको अलग तरीके से हैंडल करेंगे, मैं उसको अलग तरीके से हैंडल करूंगी। तो ये कॉन्सेप्ट बड़ा सब्जेक्टिव है और बड़ा पर्सनल है।
जी।
तो जैसे जो खुद कर पा रहे हो अपनी कैपेसिटी में, वो आपके लिए बहुत होना चाहिए।
हम्म।
ये जो अगर कोई और कर पा रहा है वो उनके लिए बहुत अच्छी बात है, पर ये याद रखिए वो भी आपको सोच के यही सोच रहा है, देख के यही सोच रहा है कि काश मैं भी ऐसे कर पाता।
<laughs> जी।
तो ये कॉन्सेप्ट ही एक ऐसी चीज है जिसको हमें समझना जरूरी है कि किसी को दूर से देख के नेवर जज a book by its cover. ठीक है
बिल्कुल सही कहा। और अब जब टीचर्स और स्टूडेंट्स साथ में आ गए तो टीचर्स को स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम के साथ कैसे डील करना चाहिए, उनको कैसे मदद करना चाहिए?
जी। सबसे पहले तो ये टॉपिक उठाना चाहिए कि जो हो रहा है इसको हमको एक्नॉलेज करना ज़रूरी है कि हाँ ये हो रहा है।
हम्म। हम्म।
ऐसी चीज़ें जो पिछले 1.5 साल में हुई हैं, जो कभी पिछले 100 साल पहले हुई थी, वो अब 100 साल बाद दोबारा हुई है।
हम्म।
हमें कुछ आइडिया भी नहीं था इस चीज़ का। हाँ वो हुआ है, हमने 1.5 साल ऐसे निकाला है, पर निकल गया वो 1.5 साल ऐसे तैसे करके, जैसे भी करके हमने कर लिया है वो। तो अब इस बारे में ऑब्वियसली बहुत सारे बच्चों के मन में सवाल है, बहुत सारे लोगों को बात करनी है, चीज़ों को डिस्कस करना है। इसको कम्युनिकेशन ओपन रख के डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। तो जितना इस बारे में चर्चा की जाए और जितना इस बारे में वार्तालाप की जाए उतना सबके लिए बेहतर है।
बिल्कुल। तो ऐसे सिचुएशंस में टीचर्स को स्टूडेंट्स के लिए क्या एडवाइस देनी चाहिए?
सबसे पहले तो टीचर्स को एक Mindfulness का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करना चाहिए क्लास में। Mindfulness एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें आप अपनी सारी अटेंशन को एक तरफ लाके प्रेजेंट, here and now में कन्वर्ट करते हो, जिसमें आपको समझ में आता है कि आज हमारे दिन में इस वक्त में हमारे साथ क्या हो रहा है, हमारी बॉडी क्या एक्सपीरियंस कर रही है।
हम्म।
जब हम सारी डिस्ट्रैक्शंस को हटा के Mindfulness प्रैक्टिस करते हैं तो हमें एंजाइटी से काफ़ी आराम मिलता है। जो भी चीज़ें आसपास हो रही है जो हमें तकलीफ दे रही है, या हम कल के लिए परेशान हैं, या 2 साल बाद के लिए परेशान हैं, या जो गया हुआ कल है उसके लिए परेशान है, वो सबको हटा के, वहाँ सबसे अटेंशन हटा के हम ये सारी अटेंशन को आज यहाँ लेके आते हैं। आधी एंजाइटी उधर की उधर ही एलिमिनेट हो जाती है। बाकी थोड़ा बाकी स्टूडेंट्स को पुश करना, to make them positive, to make them feel कि कुछ गलत नहीं हो रहा है, कुछ गड़बड़ नहीं है, सब ठीक है, हम पॉजिटिव हैं, हमें पॉजिटिव रहना है, हमें अपने नेगेटिव्स पे नहीं फोकस करके पॉजिटिव पे फोकस करना ज़रूरी है। ये एक चीज़ है जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, जो क्लास में ज़रूर ही इंट्रोड्यूस होनी चाहिए। इस चीज़ में अगर ये चीज़ जो है, जो अगर बच्चे घर पे नहीं सीखते हैं, तो ये एक ऐसी चीज़ है जो बच्चों को स्कूल में सीखनी चाहिए कि माइंडफुल कैसे रहना है, पॉजिटिव कैसे रहना है।
बिल्कुल
और ये चीज़ में टीचर्स काफ़ी हेल्प कर सकती है बच्चों का कि आगे कैसे बढ़ा जाए।
सही कहा आपने। लेकिन मेरा एक सवाल है, आखिरी सवाल है कि टीचर्स के लिए हर बच्चे पर ध्यान देना नामुमकिन सा हो जाएगा, इतने अगर बच्चे क्लास में होंगे तो ऐसे समय में एक टीचर को कैसे, आप क्या एडवाइस देंगी कि कोई भी बच्चे की दिक्कतें नज़रअंदाज ना हो पाए उस टीचर से?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी। जी। ये क्लासरूम में एक फन एक्टिविटी बन सकती है जिसमें आप कुछ ऐसे बच्चों को रिकग्नाइज कर सकते हैं जिसकी MentalHealth अच्छी है, जो खुश नज़र आ रहे हैं, जो कोप अप कर पा रहे हैं, जो परेशान नहीं है, जिनके पेरेंट्स से वार्तालाप करके पता लगाया जा सकता है कि वो बच्चे ठीक चल रहे हैं, तो और उन बच्चों को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा सकती है, जैसे क्लास मॉनिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है, MentalHealth मेंटर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा सकती है, जो छोटे छोटे ग्रुप्स में अपने ग्रुप के मेंबर्स का ध्यान रखें और अगर उन्हें लग रहा है कि कोई ठीक नहीं है तो टीचर को जाके रिपोर्ट करें। अगर ऐसा एक चेन सिस्टम बनाया जाए क्लास में तो काफ़ी बेहतर होगा उन बच्चों के लिए जो शायद डायरेक्टली जाके खुद नहीं बात कर पा रहे हैं, या उन टीचर्स के लिए जो 50 बच्चों की एक क्लास में एक बच्चे को आइडेंटिफाई नहीं कर पा रही है जिनको तकलीफ हो रही है।
नरिता जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती समय के लिए और आपके सुझावों के लिए। अगले भाग में Covid-19 की वजह से पेरेंट्स की मानसिक स्थिति पर क्या प्रभाव पड़ा है, इस पर हम चर्चा करेंगे। धन्यवाद।